विवान साब ने जो कुछ किया और बाद में जो कुछ हुआ उस अब यहीं हुआ जज़ साब आपने विदा देखा था तो अब बोलने के लिए बचा क्या है जो गीता पर हाथ रखकर कसम खाओ कुछ ऐसी बाते भी कहनी पड़ेगी जो इस अदालत में नहीं हुई थी हमारे पास ना तो दहेज देने के लिए रुपए है और ना ही वकील की फीस के लिए इसलिए मैं खुदी इसके इसकी पैरवी कर रही हूं मैं जो कहूंगा सच कहूंगा मिस्टर अंकुष आपको एक वादा करना पड़ेगा कि मैं आपसे जो कुछ भी पूछूंगी आप उसका जवाब बहुती शांती से दीजेगा शांती से जवाब दूँगा घड़त मज जाएगा जी हर्गीज नहीं सुनाने आपकी माँ वैश्या थी है मुह सवाल के बात कर आपकी माँ वैश्या थी या नहीं मेरे इतना समझाने के बावजूद कि शांती से जवाब दीजेए जब मैंने इनसे ये कहा कि इनकी माँ वैश्या थी जो एक सच है तो ये भड़क उठें तो बताईए योरॉनर मेरे पिता दिवान सहाब को उस वब गुस्सा क्यों नहीं आता जब उनको वैश्या का बाप का जाना था वो भी इस भरी अदालत में है चीक चीक कर सबके सामने मिस्टर अंकुष आप रिवॉल्वर अपने पास हमेशा रखते हैं या नहीं है हाँ योरॉनर रिवॉल्वर हमेशा अपने पास अक्सर वो लोग लखा करते हैं जिनके पास बहुत सारी दौलत होती है य जी भरकर की चड़ उचाना जाएगा पचारे शरीफ लोग हैं उनकी इज़त की तो मुसीबत में शरीफों की कभी इज़त नहीं घटती जला भी डालो सोने को मगर कीमत नहीं घटती मिलोड एक औरत जब किसी की धर्मपत्नी बनती है तो वो अरधांग मी कहलाती है यानि की आधा अंग और जब किसी इनसान के आधे अंग पर कोल हो जाए या सर जाए तो उसे दुनिया का कोई भी डॉक्टर में ही बचा सकता लेकिन आपका कानून उसे बचा सकता है उसे उ निरजन चौधरी की ध्रम पतनी पूजा धर्म और पतनी दोलों के ही नाम पर कलंक है एसी उरत चुद की बिमार की तरह होती है जेशाम जीती जाकती मौहत है वो और यही वजह है कि मैं दलत से निरजन चौधरी कि लिए जीवन दान चाहता हूं और यह तभी मिंकिन है जब उस वेश्या से तलाग दिला दिया जाए मिलोड इस से पहले कि इस केस की कारवाई शुरू हो मुझे इस अदालत से कुछ कहना है इजाज़त है निरंजन चौधरी को पूजा से तलाग चाहिए हम वादा करते हैं कि जिन हाथों पर उसने महंदी लगाई थी उन्हीं हाथों से वो तलाग के एक आखजात पर दस्तकत करेगी लेकिन हमारी एक शर्थ है कि ये केस यहीं ख़दम कर दिया जाए लेकिन आप ऐसा क्यूं चाहते तुलसी का पौदा अगर अच्छा नहीं लगता हो तो उसे घर से निकाल दो लेकिन उसे इस हालत पर नपचा दो कि वो न पूझने के लाइक रहे और न जीने के हमें इन चीजों से कोई मतलम नहीं रही तलाग की बात तो वो हम कोड से ले लेंगे मिलोर्ड ये पूझा से सिर्फ तलाग ही नहीं भरी अदालत में उसकी इज़त पर कीचर उचाल कर उससे जीने का अधिकार भी चीनना चाते हैं और ये इजाज़त मैं इन्हें कभी नहीं दूँगा आप कानून के साथ खेल रहे हैं आपको तो कानून की रक्षा करनी चाहिए आज मुझे कानून की नहीं अपनी अउलाद की रक्षा करनी है मैं तुम्हें आखरी बार पूछता हूँ तुम ये केस वापस लेते हो या नहीं वकील साब आप सच कह रहे हैं बिल्कुर सच खुद जसाब इस बात की गवाई देने वाल हैं कि दीवान साब अदालत की मर्यादा को भंक कर रहे थे और अंकुष चोद्री ने सेल्फ डिफेंस में गोली चलाई इसलिए चिंता की कोई बात नहीं अंकुष साब बाहिज़त रहा हो जाएंगे आरे साब भी मर गया और लाठी भी नहीं टूटी यह तो सब प्रभू की लीला है कि रहे दुलन के गहने राम नाम सक्थ्य है मां दुर्गे का रूप धरूंगी मैं उन लोगों को तिल तिल मारूंगे मैं तो मर चुकी हूँ मैं उनको तबाह वरबात कर दूँगी मुझे 40 किलो लगणी चाहिए अपने लिए? चट बनाने के लिए कि जलाने के लिए? जलाने के लिए अपने चिता जलाने के लिए पहले से लगणी आए कठी करें मुझे सबाल के बात कर अभी मेरी मर्दे की उमर नहीं है अभी दो साल पहले मेरे बात ने दूसरी चादी किये हाउ? फिर तो उनको मबारक बात देनी चाहिए का मिलेंगे वो? वो अपने बाप से बिलने गए हैं यानि कि उनके बाप भी जिन्दा है? लगता है कि पूरे खांदान ने आवे हायात पी रखी है ये पंड़ जी आजकल शादी कराने का दंदा बंद कर दिये क्या? अरे उनका मीनों के चक्कर में तो मैं पिट्टे पिट्टे बचा हूँ क्या? चलो चलो लखली वजन करो अरे ये तो लो के कैसे? वजन कहा है? तुमारे बाप दादा की तरह चलता फिरता वजन है मेरे बाद दिखाओ तेरे को ये बताओ तुमीने वजन की जरहा क्यों इस्तेबाल करते हो? ये लोगा राद बर जागते रहते हैं दिन भर काम करेंगे ना तो ठक कर जल्दी सो जाएंगे और फिर उसके बाद मेरा सपना पूरा हो जाएगा कहां वो पोटे? उनसे बहुत वजन उठाने को लगाई क्या? वो छोटे बच्चे हैं उनसे इतना काम न को लेओ कि उनका कचुम्बर निकल जाए पोटे सच मुश्स हो गया है? जाके खुदिश देख लो एक मिनट देखकर आता हूँ, सोना नहीं मेरी शब्बो, मेरी भागमती, मेरी लाट बजार, मेरी चूडियों की दुकान सच्ची, तो ऐसा पहले काईको नहीं बोले, इससे पहले ये घर, हैदराबाद का छिडिया घर दिखता था, लेकिन आज आगरे का ताज महल लग रहा है, शब्बो, बन्ने, मेरा दिल कर रहा है कि तुमको, नहीं, हाथ नको लगाओ मुझको, काईको, आज मैं मजबूर आज नको, नको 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 करो जी, हाओ, हाओ, हाओ करो जी, मुझे अतीम पर रहम खाओ, खोदा तुमको फाल नहींगा, आओ, आओ समझ कहे न और अभी भी नहीं समझे तो कहो कान में बोलू नको नको कान में नको नको समझ गया इसका मतलब आज भी हाऊ हाऊ मेरा क्या नजीब रे मैंने अभी तक सुहाग रतनी मनाई और उदर छोटे चोदरी को देखो एक शादी के बाद दूसरी शादी का शगुन लेकर जाने वाला है अभी वो हल्दी भी मज़े से लगा रहा होगा साला करें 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 इतना डर क्यों गये है मैं तो सिर्फ हल्दी लगा रही थी कोई कफन नहीं पैना रही थी यह रही वो जेवरों की लिस्ट जो दीवान सहाब ने दिये थे और साथ में मांग ठीका भी है जो इनकी बेहन से जबर्दस्ती छीन लिया गया था अगर आप लोगों की बैमानी की नियत नहीं है तो इन्हें जल सिल लोटा दें वरना हम अदालत के दरवाजा खटखटाएंगे उन्होंने दिया ही क्या है जो भी दिया है हम सब लोटा देंगे वैसे भी विकारियों के हम कोई चीज नहीं रखते विकारी तो खाली हाथ भीक मांगते है मगर आप लोग तो अपने ही बेटे को कटोरी की तरह आगे बढ़ाते हो और भीक मंगवाते हो देदे बबाबा ब जाते जाते एक बात सुन लो अज तुम्हारे बाप के मॉर्डर केश की तारीख है मैं कोट भी जाओंगा और वहाँ से बाइज़त रिहा भी हो जाओंगा आगे के लिए इतना याद रखना अगर तुम बहनों ने ज्यादा हाथ पैर बाहर निकाले तो दिवान साफ की तरह तुम दोनों को भी खून से नहला कर दुलन बना दूँगा ये द्वार पे खड़े हैं और इन्हें हमने द्वार चेकाई नहीं दी इसलिए इतना नाराज हो रहे हैं लीजे द्वार चेकाई पता जी आपका अत्यारा बहुत खुश है कि वो आज कोट से रहा हो जाएगा लेकिन मैं ऐसा नहीं होने दूँगी उसने सेल्फ डिफेंस के कानून का साहरा लिया है मैं भी उसी कानून का साहरा लूँगी ताकि साब भी मर जाए और लाठी भी न तूटे विवांग साहब ने जो कुछ किया और बाद में जो कुछ हुआ उस अब यहीं हुआ जाज साहब आपने विदा देखा था तो अब बोलने के लिए बचा क्या है जो गीता पर हाथ रखकर कसम कुछ ऐसी बाते भी कहनी पड़ेगी जो इस अदालत में नहीं हुई थी हम ठेरे गरीब लो हमारे पास न तो दहेच देने के लिए रुपए है और नहीं वकील की फीस के लिए इसलिए मैं खुदी इस केस की पेरवी कर रही हूँ मैं जो कहूंगा सच कहूंगा मिस्टर अंकुष आपको एक वादा करना पड़ेगा कि मैं आपसे जो कुछ भी पूछूंगी आप उसका जवाब बहुती शांती से दीजेगा शांती से जवाब दूँगा घड़त मच जाएं जी हर्गीज नहीं सुनाने आपकी माँ वैश्या थी या नहीं मेरे इतना समझाने के बावजूद कि शांती से जवाब दीजेए जब मैंने इनसे यह कहा कि इनकी माँ वैश्या थी जो एक सच है तो यह भड़क उठें तो बताईए यूर उनर मेरे पिता दिवान सहाब को उस वब गुस्सा क्यों नहीं आता जब उनको वैश्या का जान वो भी इस भरी अदालत में चीक चीक कर सब के सामने मिस्टर अंकुष आप रिवॉल्वर अपने पास हमेशा रखते हैं या नहीं यूर अनर रिवॉल्वर हमेशा अपने पास अक्सर वो लोग रखा करते हैं जिनके पास बहुत सारी दौलत होती है या शोहरत दौलत तो आपके पास है नहीं क्योंकि चरस पीने के लिए पैसे भी आपको ससुराल वालों से भीक में मांगने पड़ते हैं अब रही शोहरत की बाद तो इतना मैं दावे के साथ कह सकती हूं कि आधी रात के बार गली के आवारा पुत्ते आप पर भॉंकते जरूर हों आपके पास ना तो दौलत है ना शोहरत फिर अपने पास रिवॉल्वर रखने की वज़ा क्या है वज़ा ये है कि आप एक घटिया किसम के इंसान हैं आप घुंडे हैं तु मुझे घटिया इंसान और घुंडा कह रही है मैंने तो फिर भी कुछ अच्छा कह दिया आपके ससुराल वाले तो आपको कुछ और ही कहते हैं क्या कहते हैं वो कि आप सावित कर सकते हैं कि आप इस लिहाज से नामड नहीं है। यू शट आप। आप उनके जूटन पर पलते हैं। इसलिए आप उस वफदार कुट्टे की तरह हो गए हैं। जो मालिकों के कुछ कहने से पहले ही भौकना शुरू करने था। बताईए, दीवान साब ने आप से कुछ कहा था? नहीं। चौदी खांदा ने आप से कुछ करने के लिए कहा था? नहीं। तो फिर आपने गोली क्यों चिलाएं। यूर अनर, जो अपनी जिन्दगी अपनी खुशी से जूतन और उत्रन के सारे गुजारता हो। वो हर राग पिकने वाली उन बाजारू ओर्तों से भी ज्यादा गंदा और घिनोना होता है। ये ये बहुत बोली, अब आगे बोली रख तो। बस बस रहने दीजे, मुझे मट डराईए। मुझे मालूम है कि दुन्या में ऐसी कोई दवा नहीं बनी है जो आप जैसे नामर्द को मर्द बना से। अराम साधी मैं तुझे, ये अदालत है, यहां किसी को धंगी देना अदालत की मरियादा के खिलाब। अदालत क्यों मरियादा की ऐसी की तैसिर, तेरी तो।